अब जो हम लोग का नेक्स्ट टॉपिक है ये है Binary Arithmetic. ठीक है, जो भी अरिथमेटिकल जो हम लोग काम करते हैं, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन, वही है। ठीक है, तो Binary Arithmetic में बाइनरी नंबर्स का एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन। तो binary addition, binary subtraction, binary multiplication, binary division. Suppose यहाँ पे नंबर वन, नंबर टू या फिर एक्स वाई ले लेते हैं। एक्स वाई सम हो गया, कैरी हो गया। ठीक है, जब हम लोग जोड़ेंगे zero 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 one one zero one one, यही जोड़ सकते हैं ना। अगर हमारे पास टोटल दो साइन सिंबल है, दो ही डिजिट है, जीरो और वन, तो जीरो और वन को ही आपको जोड़ना है। तो जीरो जीरो हो सकता है या जीरो वन, वन जीरो और वन वन, इसको जोड़ेंगे तो क्या होगा? तो जीरो जीरो कितना होता है? जीरो, कैरी जीरो हो गया। कैरी मतलब कुछ आपके पास एक्स्ट्रा आया। जैसे हम लोग कैसे करते हैं कि नाइन प्लस फाइव फोर्टीन, तो फोर्टीन का फोर कैरी वन, एक एक्स्ट्रा आ गया वन, तो यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा आया नहीं आया, कैरी मतलब वो एक्स्ट्रा वाला पार्ट। तो जीरो जीरो जीरो, कैरी कुछ नहीं आया, zero plus one one, carry zero. मतलब हमारा जो नॉर्मल मैथमेटिक्स में होता है वही चीज, जीरो और वन कितना होता है? One, carry zero. One plus zero कितना होता है? वन, कैरी जीरो। वन और वन कितना होता है? टू।
हमारे डेसिमल में अगर बात किया जाए तो वन और वन टू होता है, लेकिन इसको बाइनरी में आपको लिखना है। तो टू का बाइनरी कितना होता है? वन ज़ीरो। तो वन ज़ीरो में लास्ट से लिखते हैं ना ज़ीरो, यहाँ ज़ीरो और कैरी वन। अगर कोई आपको बोलेगा कि नाइन और सिक्स कितना होता है तो पंद्रह। तो हम लोग क्या करते हैं, पंद्रह का पाँच कैरी वन, ऐसे लिखते हैं ना कि नौ और छः पंद्रह। तो पंद्रह में जो राइट साइड वाला एक डिजिट है वो यहाँ पे लिखते हैं और बचा हुआ कैरी फॉरवर्ड आगे चला जाता है।
हाँ। बट सर ये तो आप
तो यहाँ पे भी वही चीज़ है।
अ, सर ये लेकिन एडिशन कर रहे हैं ना?
हाँ
तो सर ये सम फिर यहाँ पे जीरो कैसे हुआ?
कोई बात नहीं है। आप यहाँ कीजिए सिक्स और यहाँ फोर, बताइए क्या होगा।
नहीं नहीं सर ये वाला सम समझ नहीं आ रहा ये वन वन वाला। लास्ट।
हम्म बता दे रहे हैं हम, बता रहे हैं। इसका वाला बताइए तो क्या होगा, छः और चार दस डेसिमल में, तो दस का जीरो कैरी वन, ऐसे ही होता है ना, दस। बताइए समझ में आ रहा है ये चीज़
हाँ ऐड।
कि दस का जीरो कैरी वन ऐसे ही होता है ना, दस। तो ये जीरो यहाँ लिख देते हैं और जो बचा हुआ कैरी हो गया। तो यहाँ पे वन और वन कितना होता है, टू, लेकिन हमें तो यहाँ पे बाइनरी में लिखना है, तो टू का बाइनरी कितना होता है, टेन। कैसे चेक कर लीजिए, निकालिएगा टेन आएगा। ठीक है, अब उतना माउस वगैरह नहीं है, कल आप लोग को बता दिए थे कैसे निकालना है। तो टू का बाइनरी टेन होता है, वन जीरो, तो वन जीरो के यहाँ पे जीरो लिखेंगे सम, ये जीरो कैरी वन। बताइए कोमल, कुछ समझ में आ रहा है कि डाउट हो रहा है?
हाँ सर बाइनरी से किए ना अब समझ आ गया।
हम्म हाँ, क्योंकि यहाँ बाइनरी ही करना है।
बाइनरी निकाल के।
तो वन और वन टू होता है, तो टू का जीरो कैरी वन, क्योंकि टू का बाइनरी तो टेन होता है। ठीक है, तो ये हो गया एडिशन के लिए। अब आते हैं सब्ट्रैक्शन में, डिफरेंस बोरो। हम लोग यहाँ डिफरेंस निकालते हैं ना, सब्ट्रैक्ट करते हैं तो, और यहाँ पे उधार लेते हैं बोरो, कि अगर यहाँ सब्ट्रैक्ट नहीं हुआ तो एक बगल वाले से ले लो। कैसे करते हैं हम लोग कि फोर सिक्स एट और यहाँ लिखा हुआ है नाइन टू वन, इसको सब्ट्रैक्ट करना है तो एट से नाइन सब्ट्रैक्ट होगा नहीं होगा, तो यहाँ से एक बोरो ले लीजिए, तो अठारह हो गया है, अठारह में से नौ गया तो नौ, अब यहाँ पाँच बच गया तो पाँच में से दो गया तो तीन, चार में से एक गया तो तीन। समझ में आया कि अगर इससे ये सब्ट्रैक्ट नहीं होगा तो यहाँ से एक बोरो लेते हैं, तो यहाँ भी सेम चीज है। तो यहाँ जो लिखा जा रहा है इसको आप लोगों को याद रखना है।
तो जीरो में से जीरो सब्ट्रैक्ट करेंगे तो जीरो ही बचेगा, कुछ उधार लेना पड़ा नहीं, बोरो मतलब उधार लेना, कुछ एक्स्ट्रा इधर से लेना पड़ा इससे कि भाई तुम थोड़ा सा एक दे दो, हमसे नहीं हो पा रहा, तो ऐसा नहीं है। जीरो से वन सब्ट्रैक्ट होगा नहीं होगा, इसको भी छोड़ दीजिए, यहाँ आइए पहले वन से जीरो घटाएंगे तो वन होगा, बोरो जीरो। नॉर्मल डेसिमल में क्या होता है, वन माइनस जीरो वन, कुछ एक्स्ट्रा बोरो लेना पड़ा नहीं। जैसे यहाँ पे मान लीजिए फाइव था तो फाइव माइनस टू थ्री, यहाँ से कुछ एक्स्ट्रा लेना पड़ा नहीं। बोरो मतलब क्या आपको कुछ एक्स्ट्रा लेना पड़ रहा बगल वाले से, तो नहीं। One minus one zero, carry zero. बताइए इतना दूर तक क्लियर है आप लोगों का, इसको छोड़ के कि zero minus zero zero, one minus zero one, one minus one zero. अब आते हैं जीरो माइनस वन, तो जीरो से वन सब्ट्रैक्ट होगा नहीं होगा। मैथ्स में क्या करते हैं, फोर माइनस सेवन, अगर मान लीजिए यहाँ पे माइनस लिखा हुआ है, ठीक है, ये फोर माइनस सेवन आंसर कितना आएगा बताइए तो कोमल, फोर माइनस सेवन कितना आंसर होना चाहिए अपने मैथ्स में, डेसिमल नंबर सिस्टम जो बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हैं। गौसिया इतना तो एटलीस्ट
अ, ये सर फोर्टीन माइन सेवन ही होगा।
कैसे सेवन होगा, ये बेसिक मैथ है।
सर फोर
Four minus seven is equal to minus three ना।
हाँ
अच्छा माइनस थ्री होगा सर, सॉरी हमको लगा क्या इसमें भी कैरी।
माइनस थ्री होगा, ये डेसिमल नंबर है, ठीक है। माइनस थ्री कैसे हुआ है ये आप लोगों को पता है? तो देखिए सिस्टम क्या होता है, कैसे हुआ बताइए।
यस क्योंकि सर जो बड़ा है उसके आगे अगर माइनस का साइन लगा हुआ है तो आंसर भी आपका माइनस में ही आएगा।
हाँ, और जो सब्ट्रैक्शन होगा बड़ा से छोटा होगा, ठीक है।
हाँ।
जैसे देखिएगा कि आपको फोर से सेवन सब्ट्रैक्ट करना है, तो फोर से सेवन सब्ट्रैक्ट हो सकता है तो नहीं हो सकता है, तो आप उल्टा कीजिए, सेवन से फोर सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, लेकिन यहाँ माइनस साइन लगा दीजिएगा, तो सेवन से फोर सब्ट्रैक्ट करेंगे तो थ्री, क्योंकि घटता हमेशा बड़ा से छोटा है। आप पांच लीटर पानी से दो लीटर पानी निकाल सकते हो, लेकिन दो लीटर पानी के बॉटल से पांच लीटर का पानी नहीं निकलेगा।
घटेगा हमेशा बड़ा से ही छोटा है, छोटा से बड़ा नहीं घट सकता कभी भी। तो यहाँ पे क्या है कि हमें घटाना छोटा से बड़ा है, फोर माइनस सेवन करना है, तो फोर में से सेवन सब्ट्रैक्ट करना पॉसिबल है? नहीं है। तो आप यहाँ माइनस साइन लिख के उल्टा कर दीजिए, तो seven minus four minus three. तो अगर ऊपर से नहीं घटेगा तो नीचे से घटा दीजिए। यहाँ भी सेम चीज है कि जीरो से वन सब्ट्रैक्ट होगा नहीं होगा, तो उल्टा कीजिए, वन से जीरो सब्ट्रैक्ट कीजिए, तो वन माइनस जीरो वन, लेकिन यहाँ बोरो में एक साइन दे दीजिएगा वन, मतलब ये माइनस में है। तो समझ में आया आप लोगों को कि क्या किए हम?
जी सर।
यस
गौसिया कोमल,
हाँ सर।
यस।
जैसे यहाँ पे सब्ट्रैक्ट हो रहा था तो हम करते जा रहे थे, तो वन माइनस वन जीरो, उधार लेना पड़ा, माइनस में आंसर है नहीं है तो जीरो, वन माइनस जीरो वन, कुछ उधार लेना पड़ा नहीं तो जीरो, जीरो माइनस जीरो जीरो, कुछ उधार लेना पड़ा तो नहीं, और जीरो माइनस वन, जीरो से वन सब्ट्रैक्ट होगा नहीं होगा, तो उल्टा कर दीजिए, वन माइनस जीरो वन, उधार लेना पड़ा, उल्टा कुछ किए तो हाँ, तो वन कर दीजिए वहां पे हम लोग। तो ये है सब्ट्रैक्शन। अब आते हैं मल्टीप्लिकेशन, इसमें प्रोडक्ट बोलते हैं इसको हम लोग। Zero into zero zero, zero into one zero, one into zero zero, one into one one, एकदम सिंपल, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। और डिवीजन में कुछ करना नहीं है, डिवीजन में कुछ नहीं करना है, डिवीजन में वन बाई वन वन और कुछ नहीं।
नो सर मल्टीप्लिकेशन इजी है।
एक्स वाई और यहाँ पे रिजल्ट।
Zero by zero infinity, या फिर इसको हम लोग बोल सकते हैं not a number, not a number. इसको छोड़ दीजिए, जीरो बाई जीरो कोई भी नंबर को आप जीरो से डिवाइड नहीं कर सकते हो, ठीक है। जैसे अगर हम लोग इसको यहां देखा जाए, ChatGPT, what if we divide a number with zero? So dividing any number by zero is undefined in mathematics. In other words, it is not possible to divide a number by zero and the result is considered undefined. चलिए हम अनडिफाइंड ही लिख देते हैं कि जीरो से कोई नंबर को आप डिवाइड नहीं कर सकते हो, अनडिफाइंड। तो यहाँ, यहाँ भी अनडिफाइंड हो जाएगा क्योंकि वन बाई जीरो या जीरो बाई जीरो, तो किसी भी नंबर को जब आप जीरो से डिवाइड करते हो तो अनडिफाइंड होता है, मतलब ऐसा करना ही नहीं है हम लोगों को। बच गया ये वन बाई वन कितना होता है, वन, और जीरो बाई वन जीरो। कुछ समझ में आ रहा है आप लोगों को या डाउट हो रहा बताइए?
क्लियर है सर।
नहीं सर, क्लियर है ये।
ठीक है, मतलब जीरो से आप किसी नंबर को डिवाइड नहीं कर सकते हो, मैथ्स में भी नहीं कर सकते हो, अनडिफाइंड होता है, और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में भी वो अनडिफाइंड होगा। प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में तो पूरा प्रोग्राम ही वहीं से बाहर निकल जाएगा, एक तरह से वो गलती हो गया अगर आप जीरो से किसी नंबर को डिवाइड कर दोगे तो। तो चलिए अब इसका थोड़ा सा एग्जांपल देखते हैं हम लोग। ये एडिशन था, ठीक है। मान लीजिए कि हमारे पास कुछ नंबर दिया हुआ है, ठीक है, मान लीजिए नंबर दिया हुआ है, इसको हमें सम करना है, वन और जीरो को जोड़ना है, वन वन जोड़ना है, मतलब ये नंबर है बाइनरी और ये दूसरा नंबर है बाइनरी, ये दोनों का सम हमको यहाँ पे आंसर लिखना है। तो इधर से लिखते हैं ना, जोड़ते हैं, वन जीरो, बताइए जोड़ेंगे तो क्या होगा, वन जीरो
वन।
वन हुआ सर।
वन, आगे बढ़िए, वन वन जीरो,
One.
वन।
यहाँ कैरी वन,
जी।
समझ में आ रहा है, वन वन जीरो, ये कैरी वन।
जी जी जी।
मैथ्स हम लोग ऐसे ही करते हैं ना कि नौ पाँच चौदह और एक बगल में ऊपर चला जाता है। कुछ समझ में आ रहा है किसी को? मैथ्स में ऐसे ही करते हैं ना,
हम्म।
ठीक है। तो one zero one, one one zero, carry one. अब देखिए वन और जीरो वन और वन वन टू, ये टोटल कितना हुआ, दो हुआ ना, दो का बाइनरी दस, तो दस का जीरो कैरी वन, वही हुआ ना, वन और वन जीरो कैरी वन। अब ये वन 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 थ्री हो गया, थ्री का बाइनरी कितना होता है, इलेवन, तो इलेवन का वन कैरी वन। अब देखिए फिर से ये टू हो गया ना, वन जीरो वन और वन वन टू, टू का जीरो कैरी वन। अब ये देखिए तीन बार वन है तो तीन हुआ, तीन का बाइनरी कितना होता है, इलेवन, इलेवन मतलब वन कैरी वन। अब वन वन टू, टू का बाइनरी टेन, तो टेन का जीरो कैरी यहाँ वन, और यहाँ कुछ नहीं है तो यहाँ वन उतार दीजिए ऐसे ही। ये आप लोगों को समझ में आया ये कैसे हुआ,
Yes sir.
बताइए कोमल, भरत,
Yes sir.
भरत आपको समझ में आया ये चीज? हम्म, हेलो भरत,
जी जी सर।
ठीक है। चलिए एक बार चेक कर लेते हैं कि हमारा आंसर सही है गलत है। तो ये बाइनरी किसका है, कॉपी किए, बाइनरी और डेसिमल है ना, रैपिड टेबल्स डॉट कॉम, यहाँ जाइएगा, बाइनरी और डेसिमल, यहाँ बाइनरी डेसिमल है ना, यहाँ बाइनरी कोई भी सिस्टम सेलेक्ट कीजिए, किससे किसमें आपको कन्वर्ट करना है, तो यहाँ बाइनरी नंबर लिखिए, लिख दिए, कन्वर्ट, डेसिमल है एक सौ सात, एक सौ सात का है, ठीक है, तो एक सौ सात और ये किसका है, control C control V convert, एक सौ सात और बासठ, तो एक सौ सात और दो एक सौ नौ और साठ, वन सिक्सटी नाइन, ठीक है, वन सिक्सटी नाइन। चलिए चेक करते हैं ये किसका बाइनरी है। वन सिक्सटी नाइन, ये जो आंसर आया है कॉपी करते हैं, वन सिक्सटी नाइन आना चाहिए।
आया वन सिक्सटी नाइन। इसका तो मेरा आंसर सही है
यस सर, आ गया।
कि ये हो गया एक सौ, ये हो गया वन जीरो सेवन और ये हो गया सिक्सटी टू, जब दोनों को ऐड करेंगे तो वन सिक्सटी नाइन। कोमल कोई दिक्कत या क्लियर है?
सर एक बार और।
ठीक है, ये किसका बाइनरी है? वन जीरो सेवन का। ये किसका बाइनरी है? सिक्सटी टू का। तो वन जीरो सेवन और सिक्सटी टू आंसर कितना आना चाहिए? वन सिक्सटी नाइन। ठीक है, चलिए जोड़ते हैं अब, इधर से स्टार्ट करते हैं ना। तो वन जीरो कोमल आप बताइए क्या होगा यहाँ पे? वन जीरो
वन जीरो वन
कुछ कैरी हुआ? नहीं हुआ।
नहीं।
वन जीरो वन कैरी जीरो। चलिए वन वन टू होता है तो टू का बाइनरी टेन,
टू का बाइनरी जीरो।
हाँ टेन होता है तो टेन का जीरो,
हाँ मतलब टेन का जीरो।
यहाँ कैरी वन,
हम्म।
एक इधर चला जाता है ना, इधर वाले नंबर के साथ जोड़ते हैं उसको हम लोग।
हाँ यस सर।
अब बताइए वन जीरो वन टोटल कितना हुआ? टू,
टू और टू का बाइनरी फिर जीरो।
हाँ कैरी वन, क्योंकि टू का बाइनरी तो टेन होता है ना, तो टेन का जीरो कैरी वन।
हाँ हाँ।
अब ये बताइए तीनों कितना हुआ? थ्री, थ्री का बाइनरी कितना होता है?
थ्री।
इलेवन,
का बाइनरी इलेवन।
तो इलेवन का वन कैरी वन।
और कैरी वन।
अब ये कितना होता है? टू, टू मतलब टेन, हाँ तो टेन का जीरो कैरी वन, तो ये थ्री हुआ, थ्री का बाइनरी होता है इलेवन, तो इलेवन का वन कैरी वन, ये वन वन टू, टू का बाइनरी टेन, टेन का जीरो, यहाँ कैरी वन, तो यहाँ कुछ नहीं है मतलब जीरो है, तो कुछ नहीं तो वन।
हाँ टू का बाइनरी जीरो।
तो समझ में आया आपको? ये वन सिक्स नाइन का बाइनरी है,
हाँ सर तो ये तो समझ में आ गया सर ये वन जीरो सेवन क्या है आई मीन ये कहाँ से आया?
कुछ नहीं, इसको आप भूल जाइए। हमने कोई भी एक नंबर लिख दिया बाइनरी, कोई भी दूसरा नंबर बाइनरी लिख दिया, ये दोनों को जोड़ना है, जोड़ के ये आंसर आया।
हम्म,
तो बस हम चेक किए कि ये बाइनरी किसका था, ये वन जीरो सेवन का था, डेसिमल निकाला है वन जीरो सेवन, मतलब ये वन जीरो सेवन का बाइनरी है, ये सिक्सटी टू का बाइनरी है, तो वन जीरो सेवन और सिक्सटी टू को ऐड करेंगे तो वन सिक्सटी नाइन आना चाहिए।
ओ अच्छा।
इसका मतलब ये वन सिक्सटी नाइन का बाइनरी होना चाहिए, तो मेरा मैथ सही है, तो ये वन सिक्सटी नाइन का बाइनरी है। चेक कर सकते हैं आप, इसको कॉपी किए, जाइए यहाँ, यहाँ लिखिए।
कन्वर्ट वन सिक्सटी नाइन आया समझ में?
अच्छा हाँ हाँ आप समझ आए।
ठीक, ये एडिशन था। अब आते हैं सब्ट्रैक्शन में। कोई भी नंबर लिखते हैं, चलिए यहाँ पे एक नंबर दे दिए हम लोग नाइन्टी थ्री और यहाँ कर देते हैं सिक्सटी फाइव। तो नाइन्टी थ्री का बाइनरी, चलिए डेसिमल से बाइनरी, तो ninety three convert one zero triple one zero one, one zero triple one zero one, यही हुआ नाइन्टी थ्री का बाइनरी। सिक्सटी फाइव का बाइनरी कितना होता है? तो वन एक दो तीन चार पाँच, one five time zero one, one one two three four five time zero one. अगर मान लीजिए कि ये इतना नहीं रहता है, इसको छोड़िए, यहाँ कर दिए ट्वेंटी थ्री। चलिए ट्वेंटी थ्री का बाइनरी लिखते हैं हम लोग, पहले बता रहे हैं क्यों किए हम ट्वेंटी थ्री। तो इसका बाइनरी आ रहा पाँच बिट में वन जीरो ट्रिपल वन। तो आप इसको कैसे लिखोगे? ऐसे वन जीरो ट्रिपल वन,
जीरो से स्टार्ट होगा सर वहाँ साइड लेफ्ट से।
तो नहीं, हाँ तो यहाँ से नहीं, पीछे से स्टार्ट होता है ना, यहाँ से
हाँ।
ये ऐसे होगा ना, इधर से यहाँ जीरो जीरो हो जाएगा,
Yes sir.
ठीक है। चलिए इतना हुआ, इसको अच्छे से समझिएगा क्योंकि यही बेसिक है। अब इसको सब्ट्रैक्ट करना है, तो तिरानवे से तेईस सब्ट्रैक्ट कीजिएगा तो आंसर आना चाहिए सत्तर, मतलब यहाँ पे जो बाइनरी आएगा वो सत्तर का बाइनरी होगा। चलिए सब्ट्रैक्ट कीजिए, वन माइनस वन, सब्ट्रैक्शन में क्या था, one minus one zero, borrow zero, तो one minus one zero, borrow zero, तो कैरी ऊपर लिखते हैं, बोरो नीचे लिखिएगा, इसका मतलब यहाँ छोड़िए इसको, यहाँ आंसर लिखते हैं, ठीक है, एक लाइन छोड़ के। तो one minus one zero, zero से वन सब्ट्रैक्ट होगा नहीं होगा, तो वन से उल्टा कर दीजिए, वन से जीरो सब्ट्रैक्ट कीजिएगा तो वन, और यहाँ बोरो वन, समझ में आ रहा हम क्या किए? कोमल, गौसिया, भरत,
जी सर।
गौसिया, कोमल, यस, समझ में आया?
Sir.
Yes sir.
कैरी को हम लोग ऊपर लिखेंगे, बोरो को नीचे लिखेंगे, क्योंकि बोरो ऊपर लिखिएगा तो आंसर गलत आ जाएगा। कैसे हम बता रहे हैं। तो one minus one zero, zero minus one subtract नहीं हो सकता है, तो उल्टा कीजिए, one minus zero one, borrow one लिख दीजिए बगल में, ठीक है। अब आइए ऊपर से वन माइनस वन जीरो और जीरो माइनस वन, सोचिए अगर ये वन ऊपर रहता है तो कुछ और होता है, तो one minus one zero, one minus one zero और जीरो माइनस वन वन, यहाँ बोरो वन, समझ में आ रहा है, यहाँ बोरो वन हो जाएगा।
1।
क्लियर है इतना दूर तक आप लोगों को?
Yes sir.
ठीक है। वन माइनस जीरो वन और वन माइनस वन जीरो,
जी।
मतलब पहले इसको सब्ट्रैक्ट कीजिए, इसका जो आंसर आएगा उसमें से इसको सब्ट्रैक्ट कीजिए, तो वन माइनस जीरो वन, देखिए one minus zero one, borrow कुछ नहीं होता है, तो वन माइनस जीरो वन, तो वन माइनस जीरो वन, और वन आया तो उसमें से वन सब्ट्रैक्ट कीजिए, तो वन माइनस वन जीरो, कोई बोरो नहीं, ठीक है। One minus one zero, seventy को यहाँ लिख देते हैं, ठीक है। तो one minus one zero, zero minus zero zero, one minus zero one, ये किसका बाइनरी है? सेवेंटी का, चेक कीजिए। One triple zero double one zero, one triple zero double one zero, answer सही आ रहा है? बताइए आप लोगों को समझ में आया कि नहीं ये चीज?
सर समझ में।
कोमल?
हाँ सर आ गया।
ठीक है। और अगर माइनस में आंसर आएगा तो समझिएगा यहाँ पे एक बिट एक्स्ट्रा आएगा, ठीक है। जैसे एग्जांपल, चलिए तेईस में से तिरानवे घटाइए, तेईस का बाइनरी ये चीज, तिरानवे का बाइनरी ये चीज, इसको थोड़ा सा कंट्रोल एक्स कंट्रोल पी, थोड़ा इधर लिखते हैं क्योंकि यहाँ पे एक एक्स्ट्रा बिट आएगा। कैसे बता देते हैं, निगेटिव में एक एक्स्ट्रा बिट आता है। तो तेईस से तिरानवे घटाएंगे तो माइनस सत्तर। अब माइनस सत्तर का बाइनरी क्या होगा तो बताते हैं थोड़ा देर में।
One minus one zero, one minus zero one, one minus one zero, zero से वन जाएगा नहीं जाएगा, तो यहाँ बोरो, और अब वन माइनस जीरो वन। इतना दूर तक क्लियर है सबका ये कैसे हुआ?
जी सर। जी जी।
यस।
सर।
ठीक, ठीक है। वन माइनस वन जीरो, और जीरो से वन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो होगा नहीं होगा, तो यहाँ बोरो वन, आंसर भी वन, क्योंकि वन माइनस वन जीरो, और जीरो से वन करेंगे तो नहीं होगा, तो one minus zero one, borrow one, zero minus zero zero, और जीरो से वन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो बोरो वन, आंसर भी वन। अब जीरो से वन सब्ट्रैक्ट कीजिए तो नहीं होगा, तो यहाँ बोरो वन, जीरो से वन सब्ट्रैक्ट कीजिए बोरो वन, तो जीरो से वन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो होगा नहीं होगा, तो वन से जीरो सब्ट्रैक्ट कीजिए तो वन, उल्टा कर देंगे, बोरो तो लिख चुके हैं, ठीक है। तो जीरो माइनस वन नहीं होता है तो वन माइनस जीरो वन और वन माइनस वन जीरो। अब यहाँ कुछ है नहीं है, तो ये वन का वन ऐसे ही उतार दीजिए, ठीक है। इसको ऐसे भी लिख सकते हैं नीचे में कि जीरो से वन सब्ट्रैक्ट होगा नहीं होगा, तो बोरो कर दीजिए, और one minus zero one, one minus one zero. तो देखिए आंसर जो था ये था चार तीन सात, सात सात बिट में, क्वेश्चन सात सात बिट में था, सात बिट सात बिट, लेकिन आंसर आठ बिट में आ गया। इसका मतलब अगर एक्स्ट्रा बिट आ जा रहा है, क्वेश्चन सात सात बिट में था सिर्फ सब्ट्रैक्शन के टाइम में, क्वेश्चन अगर सात सात बिट में है और आंसर अगर आठ बिट में आ जाता है तो सोचिए वो नंबर निगेटिव है, माइनस में, ये माइनस सत्तर का बाइनरी है, ठीक है। अब थोड़ा सा नेगेटिव नंबर के बारे में हम लोग पढ़ते हैं कि नेगेटिव नंबर को कैसे,
एक बार चेक ना।
इसका चेक करना पॉसिबल नहीं है ऑनलाइन, देख लेते हैं कि नहीं। अगर मान लीजिए माइनस लिखते हैं तो नहीं आ रहा है, ये गलत है, ठीक है। हम बताते हैं सही अब आपको। नेगेटिव नंबर को computer में कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, नेगेटिव नंबर का बाइनरी कैसे निकलता है, क्योंकि अभी तक जो आप लोग देखे हो वो सिर्फ पॉजिटिव नंबर का बाइनरी देखे हो कि पांच का बाइनरी, छह का बाइनरी, दो से डिवाइड कर दीजिए, टेन का बाइनरी, नाइन्टी थ्री का बाइनरी। पांच का बाइनरी आपको निकालते निकालने आता है, दो से डिवाइड कर दीजिए, और माइनस पांच का, तो देखिए नेगेटिव नंबर कैसे रिप्रेजेंट करते हैं हम लोग। Negative numbers are represented in computer using टूस कॉम्प्लीमेंट फॉर्म या फिर 2's complement notation बोल सकते हैं आप इसको। पॉजिटिव नंबर में कोई दिक्कत नहीं है, दो से डिवाइड कर दीजिए आप किसी भी नंबर को। नेगेटिव नंबर में थोड़ा सा आपको समझना पड़ेगा। और ये हमारा स्टार्टिंग का क्लास चल रहा है, बेसिक क्लास है। बेसिक क्लास मतलब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यही आपका बेस है। होता है ना जो बड़ा बड़ा बिल्डिंग, उसका नीचे में जो नींव होता है उसका बेस, बेस ही मजबूत नहीं रहेगा तो बड़ा बिल्डिंग गिर जाएगा। बेस का बहुत वैल्यू होता है। जैसे कल भी बोले थे, जो हम लोग पैदा होते हैं तो हमारा वजन दो किलो, चार किलो, पाँच किलो जो भी होगा, डेढ़ किलो, लेकिन आज आपका वजन पचास साठ किलो, सत्तर अस्सी किलो होगा, लेकिन वो जो दो किलो है ना वही इंपॉर्टेंट है। अगर वो दो किलो ना रहता, वो मजबूत ना होता। कोई देखिएगा इंसान जब खाना भी खाता है तो जब उसका एज पच्चीस साल तीस साल जब होता है, अठारह साल बीस साल, मतलब पंद्रह से लेकर तीस के बीच में अच्छा खासा खाना खाता है वो। देखिए कि स्पोर्ट्स वगैरह मेहनत ज़्यादा करता है। इस एज में जो लड़के होते हैं वो ज़्यादा खाना खाते हैं, हो सकता है रोटी खाते होंगे आठ दस रोटी, लेकिन वही जब पचास साल के पचपन साल के हो जाएंगे दो रोटी, साठ पैंसठ के दो रोटी, दो रोटी से ज़िंदगी चल रहा है वो वाला नहीं, वो पहले का बना हुआ आपका शरीर। होता है ना टिकाऊ करना, टिकता है किसी का शरीर बाद में जो पहले खाया हुआ रहता है, सब पहले का खाना पीना है जो बाद में टिका हुआ है। यही हमारा बेस, हमारे बुढ़ापे का बेस अभी जो है, हम लोग जो अभी खाना खा रहे हैं, जितना अच्छे से आप खाना खाओगे, अपना सेहत बनाओगे, यही आपका बाद में काम आने वाला है, क्योंकि बाद में तो खाना खा नहीं पाओगे उतना बुढ़ापा में। ठीक है, तो बेस ही मजबूत होता है, बेस मजबूत होना चाहिए। तो जैसे लास्ट कल जो हम लोग क्लास किए थे, उसके पहले भी जो क्लास किए थे computer फंडामेंटल्स, computer क्या है, उसका पार्ट्स क्या है, hardware, software, open source, closed source. कल जो हम लोग किए थे नंबर सिस्टम पे काम, आज हम लोग कर रहे हैं Binary Arithmetic. ठीक है, तो यही सब बेस है। ठीक है, तो negative numbers are represented in computer using 2's complement notation. अब ये 2's कॉम्प्लीमेंट क्या होता है, तो 2's कॉम्प्लीमेंट पढ़ने के लिए आपको पहले 1's कॉम्प्लीमेंट पढ़ना होगा, 1's कॉम्प्लीमेंट, उसके बाद आपको पढ़ेंगे 2's कॉम्प्लीमेंट। तो 2's कॉम्प्लीमेंट क्या होता है, तो 2's कॉम्प्लीमेंट होता है 1's complement plus one. 1's complement निकाल के उसमें वन जोड़ दीजिए तो 2's कॉम्प्लीमेंट निकल जाएगा। ठीक है, और कोई भी नंबर का 2's कॉम्प्लीमेंट उसका ऑपोजिट साइन होता है। अगर आपको कोई बोलेगा कि माइनस फाइव का 2's कॉम्प्लीमेंट क्या होगा, तो प्लस फाइव, और प्लस फाइव का 2's कॉम्प्लीमेंट माइनस फाइव। ठीक साइन को चेंज कर दीजिएगा। 2's कॉम्प्लीमेंट क्या करता है, कुछ नहीं, सिर्फ साइन उसका चेंज कर देता है। जैसे आपके पास कोई नंबर है फिफ्टीन, पंद्रह, तो पंद्रह का 2's कॉम्प्लीमेंट क्या होगा? आपके पास प्लस पंद्रह है तो पंद्रह का 2's कॉम्प्लीमेंट माइनस पंद्रह, और माइनस पंद्रह का 2's कॉम्प्लीमेंट तो प्लस पंद्रह। सिर्फ साइन चेंज होता है। तो अगर आपको कोई बोलेगा कि पंद्रह का बाइनरी निकालिए, तो आप सिंपल टू से डिवाइड करके निकाल दीजिए। और कोई बोलेगा माइनस पंद्रह का बाइनरी निकालिए, तो आप क्या कीजिएगा कि पंद्रह का जो बाइनरी है उसका 2's कॉम्प्लीमेंट निकाल दीजिएगा, क्योंकि आपको पता है कि प्लस पंद्रह है आपके पास, तो पंद्रह का 2's कॉम्प्लीमेंट माइनस पंद्रह हो जाएगा। क्योंकि माइनस पंद्रह का हम डायरेक्ट बाइनरी नहीं निकालते हैं, हमको पता है कि माइनस पंद्रह का मतलब पंद्रह का 2's कॉम्प्लीमेंट। कोई भी नंबर का जब 2's कॉम्प्लीमेंट निकालिएगा उसका साइन चेंज हो जाएगा, अगर पॉजिटिव है तो नेगेटिव हो जाएगा, नेगेटिव है तो पॉजिटिव हो जाएगा। ठीक है, तो एग्जाम्पल दिखाते हैं। मान ट्वेंटी थ्री, कोई बोलेगा minus twenty three, binary of minus twenty three, तो आप क्या कीजिएगा, पहले ट्वेंटी थ्री का बाइनरी निकालिए और उसका 2's कॉम्प्लीमेंट कर दीजिए। वंस कॉम्प्लीमेंट क्या होता है? Convert zero to one and one to zero. इसका मतलब कोई नंबर लिखा हुआ है one zero one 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 zero zero one zero, ऐसा नंबर लिखा हुआ है। कोई बोलेगा इसका वंस कॉम्प्लीमेंट कितना होगा, तो वंस कॉम्प्लीमेंट मतलब जो वन है उसको जीरो लिख दीजिए, जीरो को वन कर दीजिए, उल्टा वन को जीरो, जीरो को वन, वन को zero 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 one one zero one. बताइए समझ में आया आपको इसका ये कैसे हुआ? जीरो मतलब वन, वन मतलब जीरो, बस यही होता है वंस कॉम्प्लीमेंट। बताइए ये चीज क्लियर है कि डाउट है आपको? बताइए वंस कॉम्प्लीमेंट।
क्लियर है सर।
बाकी लोग?
Yes sir.
वंस कॉम्प्लीमेंट का मतलब वन को जीरो लिख दीजिए, जीरो को वन लिख दीजिए और कुछ नहीं, हो गया वंस कॉम्प्लीमेंट। और 2's कॉम्प्लीमेंट क्या होता है? वंस कॉम्प्लीमेंट निकाल के इसमें वन ऐड कर दीजिए, मतलब वन का बाइनरी। तो आपको कोई बोल रहा है माइनस ट्वेंटी थ्री का बाइनरी निकालने, तो आप क्या कीजिएगा, ट्वेंटी थ्री का 2's कॉम्प्लीमेंट मतलब माइनस ट्वेंटी थ्री। तो आप माइनस ट्वेंटी थ्री का बाइनरी नहीं निकाल सकते हो, लेकिन ट्वेंटी थ्री का तो बाइनरी निकाल सकते हो। तो ट्वेंटी थ्री का बाइनरी क्या होगा? Decimal to binary twenty three, इसका बाइनरी है one zero triple one, one zero triple one, ठीक है।
ये है वन ज़ीरो ट्रिपल वन। अब इसका क्या कीजिए, वंस कॉम्प्लीमेंट निकालिए पहले। तो वंस कॉम्प्लीमेंट क्या होगा, zero one zero zero zero, ठीक है।
Zero one zero zero zero.
अब इसमें वन ऐड कर दीजिए तो वन का बाइनरी ये चीज, इसमें वन ऐड करेंगे ना लास्ट वाले में, आंसर क्या आ जाएगा इसमें जब ये ऐड करोगे तो, तो जीरो और one one, zero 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 one zero one zero zero zero, तो जीरो। एक चीज में मिस, मिस कर दिए हम। ये है ट्वेंटी थ्री का बाइनरी। अब है कि जब भी आप टू कॉम्प्लीमेंट वन कॉम्प्लीमेंट कुछ भी कीजिएगा तो इसको आप या तो वन बाइट में लिखिए, या तो टू बाइट, या तो फोर बाइट, ठीक है। वन का डबल टू, टू का डबल फोर, फोर का डबल एट, एट का डबल सिक्सटीन, सिक्सटीन का डबल थर्टी टू, कुछ भी बाइट्स। तो अगर वन बाइट में करते हैं तो वन बाइट में कितना बिट होता है, एट बिट। कम से कम आपको इसको वन बाइट में लिखना होगा या फिर टू बाइट में। तो ये पांच बिट है ना, तो वन बाइट में तो एट बिट होता है, आप एट में लिख दीजिए, जीरो लगा दीजिए। अभी भी ये ट्वेंटी थ्री का ही बाइनरी है, ठीक है। अब इसको क्या कीजिए, इसका वंस कॉम्प्लीमेंट, ये ट्वेंटी थ्री का बाइनरी था, ये इसका वंस कॉम्प्लीमेंट है। अब इसमें वन ऐड कर दीजिए, ठीक है। तो जीरो वन वन, चलिए हम आंसर लिखते हैं सीधा, यही वन है, जीरो और वन वन, जीरो और zero zero, zero zero zero, one zero one, zero zero zero, one zero one, one zero one, one zero one. तो ये है तेईस का बाइनरी। तेईस का बाइनरी में सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, उसका वंस कॉम्प्लीमेंट, वंस कॉम्प्लीमेंट निकालिए इसका, वंस कॉम्प्लीमेंट ऑफ ट्वेंटी थ्री, ये क्या हो जाएगा, adding one to ones complement of twenty three, और ये क्या निकल गया आपका, here is the two's complement of twenty three.
It means minus twenty three. ये माइनस ट्वेंटी थ्री है, ये ट्वेंटी थ्री है, तो ये माइनस ट्वेंटी थ्री है। कोई भी नंबर का ऑपोजिट साइन, अगर मान लीजिए सपोज कि ये माइनस ट्वेंटी थ्री है, प्रूफ कैसे मिलेगा कि इसका टूस कॉम्प्लीमेंट यही है? तो हम आपको थोड़ी देर पहले क्या बोले, फाइव का टूस कॉम्प्लीमेंट माइनस फाइव और माइनस फाइव का टूस कॉम्प्लीमेंट प्लस फाइव। तो अगर ये माइनस ट्वेंटी थ्री है तो इसका टूस कॉम्प्लीमेंट निकाल देंगे तो ट्वेंटी थ्री का बाइनरी आना चाहिए। चलिए चेक कर लेते हैं। ये है माइनस ट्वेंटी थ्री, तो माइनस ट्वेंटी थ्री का टूस कॉम्प्लीमेंट प्लस ट्वेंटी थ्री, क्योंकि टूस कॉम्प्लीमेंट तो होता ही है साइन अपोजिट करने के लिए। अगर प्लस साइन है तो माइनस कर देगा, माइनस है तो प्लस कर देगा। जैसे ये प्लस ट्वेंटी थ्री था तो प्लस ट्वेंटी थ्री का टूस कॉम्प्लीमेंट निकाले तो माइनस ट्वेंटी थ्री निकल गया, और अगर माइनस ट्वेंटी थ्री का टूस कॉम्प्लीमेंट निकालेंगे तो वापस यही आना चाहिए। चेक कर लीजिए, पहले वंस निकालिए, ये वंस कॉम्प्लीमेंट, इसमें वन ऐड कर दीजिए, zero one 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 zero one one zero one zero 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 one zero one, बाकी जीरो, तो triple zero one zero triple one, triple zero one zero triple one वापस आ गया। इसका मतलब अगर ये माइनस ट्वेंटी थ्री है तो इसका टूस कॉम्प्लीमेंट निकालने से प्लस ट्वेंटी थ्री और प्लस ट्वेंटी थ्री का टूस कॉम्प्लीमेंट निकालने से माइनस ट्वेंटी थ्री। बताइए ये चीज क्लियर है आप लोगों को? टूस कॉम्प्लीमेंट क्या होता है?
क्लियर है सर।
गौसिया कोमल,
सर टूज कॉम्प्लीमेंट पर कंफ्यूजन हो रहा है।
क्या कंफ्यूजन हो रहा है बताइए?
सर मतलब समझ नहीं आया।
मतलब ना समझ नहीं आया, उसमें भी एक क्वेश्चन होता है, कहाँ समझ में नहीं आया बताइए? मतलब इससे ये कैसे निकाले समझ में नहीं आया, या फिर इसमें जो वन ऐड करके वो समझ में नहीं आया?
नहीं वो तो समझ में आ गया। सर वन जो ऐड किया वो नहीं समझ में आ रहा है।
ये समझ में आ रहा है कि ये वंस कॉम्प्लीमेंट है
हाँ वो वंस कॉम्प्लीमेंट है वो तो जीरो जीरो टू वन और वन टू जीरो।
बस, और वंस कॉम्प्लीमेंट में जब वन ऐड करते हैं तो इसको टूस कॉम्प्लीमेंट बोलते हैं।
वो क्लियर।
ये टूस कॉम्प्लीमेंट है। टूस कॉम्प्लीमेंट निकालने के लिए किसी भी नंबर का वंस कॉम्प्लीमेंट में आपको वन ऐड करना होता है। ये वन का बाइनरी है आठ बिट में, ये आठ बिट है तो ये भी आठ बिट है। वन का बाइनरी होता है वन, तो वन तो सात बार जीरो बैठा दीजिए।
अच्छा।
ये तो सिर्फ एक है, ये वंस कॉम्प्लीमेंट है, इसमें आपको वन जोड़ना है, तो वन जोड़ने के लिए आप क्या लिखेंगे? यही तो लिखेंगे हम।
जैसे यहाँ पे देखिए, ये माइनस ट्वेंटी थ्री का बाइनरी था, या फिर सोच लीजिए किसी भी चीज़ का बाइनरी, हमको नहीं पता किस चीज़ का बाइनरी है, ये किसी भी चीज़ का बाइनरी हो, इसका वंस कॉम्प्लीमेंट तो ये हुआ ना, क्योंकि वन को जीरो जीरो को वन, और इसमें वन ऐड कर दिए, तो वन ऐड करने के लिए क्या करना होगा, यही लिखना होगा ना आपको, क्योंकि आठ बिट में है और आपको आठ बिट में वन का बाइनरी लिखना है, तो वन का बाइनरी तो वन होता है, तो सात जीरो लगाना पड़ेगा स्टार्टिंग में।
ओ,
जैसे यहाँ पे पाँच था तो तीन जीरो लगाना पड़ा आठ करने के लिए, तो वन का बाइनरी वन होता है, तो आठ करने के लिए सात बार एक्स्ट्रा जीरो बैठाना पड़ेगा, बताइए, और इस दोनों को ऐड कर दीजिए तो ये आंसर आ गया। क्लियर है अभी या डाउट है?
नहीं सर अब क्लियर है।
अपने से भी बनाइएगा इसको, वीडियो देख के तो ठीक हो जाएगा। फिर बोला गया था ना कि अगर, हाँ जैसा हम बोल रहे थे ना स्टार्टिंग में कि एक घंटा अगर हम कराएंगे तो आप लोगों को भी एक घंटा प्रैक्टिस करना होगा कम से कम, ठीक है।
हाँ सर दोबारा से भी।
तो यही बेसिक है, दो चार दस दिन आप लोगों को थोड़ा लगेगा कि हाँ नया नया चीज सीख रहे हैं, उसके बाद से फिर रास्ता आसान है। बेसिक ही टफ होता है। घर का नींव जो बनता है ना, सबसे नीचे बेस, उसी में दिमाग लगाना पड़ता है कि किधर स्ट्रक्चर ढांचा होगा, किधर पिलर रख गाड़ेंगे हम लोग, किधर पिलर होगा, दीवार का मोटाई कितना होगा, कितना रूम बनेगा, किधर क्या क्या पिलर होगा, सीढ़ी किधर होगा, कैसे क्या होगा, नीचे सोचना पड़ता है। एक बार नीचे नींव बन गया, ऊपर बस ईंटा लगाते रहिए, बढ़ते रहेगा। ऊपर दिमाग नहीं लगाना है, जो दिमाग लगाना है नीचे दिमाग लगाना है, उसका स्ट्रक्चर ढांचा में नीचे से ही पूरा स्ट्रक्चर तैयार होता है, ऊपर से स्ट्रक्चर तैयार नहीं होता है। नीचे से हम लोग स्ट्रक्चर बना के खड़ा कर दिए बिल्डिंग, अब अंदर आपको जैसा पार्टीशन करना है जो करना है करते रहिए, जो है बेस है। तो ये टूस कॉम्प्लीमेंट में हम लोग आए थे, ठीक है, नेगेटिव नंबर को समझने के लिए।
सर ये टू बाइट का भी ऐसे ही होता है?
क्या?
टू बाइट का भी ऐसे ही होता है, वो तो काफी बड़ा हो जाएगा, सोलह बिट का हो जाएगा ना वो तो।
हाँ, टू बाइट में कुछ नहीं कर, कुछ नहीं करना है। टू बाइट में एक्स्ट्रा आठ जीरो और लगा दीजिएगा यहाँ पे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ।
अच्छा मतलब यही यही तरीका है मतलब।
हाँ, मतलब टू बाइट मतलब सिक्सटीन बिट, बस सोलह बिट में आपको लिखना है, ठीक है।
अच्छा ठीक है। हम्म। ठीक है।
थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट टेस्टिंग फेल पास तो होगा ही, चलेगा आप लोगों का प्रैक्टिस, फिर कुछ कंफ्यूजन होगा, फिर नेक्स्ट क्लास में उसको डिस्कस किया जाएगा हम लोग। हो सकता है कंफ्यूजन होगा तो आप यूट्यूब का जमाना है, थोड़ा सा और कुछ वीडियो देख लीजिए उस पर, टूस कॉम्प्लीमेंट वगैरह पे, अगर होगा तो ठीक है, नहीं होगा तो पता नहीं, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है टूस कॉम्प्लीमेंट का, नहीं होगा तो फिर हम हैं, ठीक है। तो कभी भी सिर्फ एक ही रिसोर्स पे डिपेंड नहीं रहना है, यूज करते रहना है मल्टीपल रिसोर्सेज, जहां से नॉलेज मिले वहां से लेना है। तो चलिए ये हो गया हम लोग का एडिशन सब्ट्रैक्शन। अब आते हैं मल्टीप्लिकेशन में। कोई नंबर दिया हुआ है one zero one one, sorry one zero one one zero, ऐसा कुछ दिया हुआ है, और इसको इससे मल्टीप्लाई करना है, ठीक है।
कि वन ज़ीरो वन वन ज़ीरो को वन ज़ीरो वन से मल्टीप्लाई करना है। तो हम लोग नॉर्मल मल्टीप्लिकेशन कैसे करते हैं अपने नंबर सिस्टम में? देखिए one into zero one, one into one one, one into one one, one into zero zero, sorry one into zero zero होता है ना यहाँ, तो one into zero zero, one into one one, ये वन इंटू वन वन, ये वन इंटू ज़ीरो ज़ीरो और वन इंटू वन वन। बताइए इतना दूर तक सही है आपके हिसाब से? डाउट होगा तो बोलिएगा। क्लियर है ये चीज कि वन से हम किसी को भी मल्टीप्लाई करेंगे तो उतना ही होगा, ठीक है।
क्लियर है सर।
अब चलिए जीरो से मल्टीप्लाई कीजिए अब सबको, इससे हो गया, अब इससे zero into zero, zero into one, zero into one, zero into zero, zero into one, तो सब तो जीरो हो जाएगा ना, एक छोड़ के यहाँ पे ऐसे ही होगा ना कि अगर वन को हम इससे किए तो उतना ही हो गया, और जीरो को किसी से भी कीजिएगा तो जीरो ही होगा, मल्टीप्लाई कीजिएगा तो, तो पांच बार जीरो, तो पांच बार जीरो लिख दिए यहाँ पे हम लोग, ये एक छूट जाता है ना यहाँ पे। अब फिर ये वन को इससे कीजिएगा तो उतना ही हो जाएगा, तो ये वन को जीरो से कीजिए तो जीरो, उतना एक छोड़ देते हैं फिर से, one into one one, one into one one, one into zero zero और वन इंटू वन वन, सबको जोड़िए, ये जीरो है ना तो जीरो, ये one zero one, one triple zero one, zero zero one one, क्योंकि ये तो क्वेश्चन था ना, one zero one, one one two होता है तो टू का जीरो कैरी वन, यहाँ कैरी वन आ गया, कैरी वन आ गया, तो वन जीरो जीरो वन हटा देते हैं फिलहाल, ठीक है। और ये वन तो ऐसे ही वन आ गया। चलिए चेक करते हैं किसका बाइनरी है। ये किसका बाइनरी था? फाइव का। ये किसका बाइनरी था? One zero double one zero, one zero double one zero, बाईस का है शायद, हम्म, one zero double one zero, ठीक है। बाईस इंटू पाँच कितना होता है? एक सौ दस। ये कितना का बाइनरी है?
One one zero triple one zero, one one zero triple one zero. मतलब हम लोग डेसिमल में बाईस इंटू पाँच करते हैं तो एक सौ दस आता है, ये बाइनरी में बाईस इंटू पाँच कर रहा तो इसका भी एक सौ दस आ रहा है। बताइए आंसर आपको समझ में आ रहा है कैसे हो रहा काम, या कोई डाउट हो रहा है? बोलिए।
क्लियर है सर।
बाकी लोग क्लियर है ये चीज?
Yes sir.
Gausia?
Sir Sir
Yes sir.
हम्म बोलिए।
इधर जो लास्ट आप देखिएगा जीरो जीरो आप वन लिखे हैं। अ, ये ये ऊपर हाँ।
हम्म ये ना, यहाँ एक वन था, यहाँ एक वन था, कैसे था वो कैरी था, जैसे वन जीरो वन जोड़े हम लोग तो वन वन टू होता है ना, टू का जीरो कैरी वन,
हाँ वो ओ अच्छा अच्छा हाँ हाँ, ठीक है सर समझ गए।
तो वन जीरो जीरो, बस हम वन को डिलीट कर दिया, क्यों? नहीं तो फिर आप लोग सोचेंगे कि इतना चीज कहाँ से आ गया ये वन से मल्टीप्लाई करने से।
हाँ
ठीक है, एक काम करते हैं, इसको हम अब ठीक है, ये वाला इसका पार्ट नहीं है, कैरी है।
ठीक है।
ठीक है, अब आते हैं डिवाइड में। तो डिवाइड के लिए एक बार लास्ट हमको पेंट ऑन करना होगा, तो चलिए एक ही बार ऑन करना है। अगर कोई करता है फाइव डिवाइड बाई थ्री, ये हो गया फाइव। जब इसको हम लोग थ्री से डिवाइड करते हैं तो तीन और पाँच से तीन जब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आंसर बच गया टू, मतलब कोशेंट हो गया वन, रिमाइंडर हो गया टू। ठीक है, चलिए बाइनरी में करते हैं। पाँच का बाइनरी वन जीरो वन, थ्री का बाइनरी डबल वन। तो ये दो बिट है, ये भी दो बिट में देखिए दो बिट, तो ये ग्यारह जो है वो दस से बड़ा हो गया ना, मतलब ये ग्यारह थ्री का बाइनरी है और ये दस टू का बाइनरी है, तो बड़ा से छोटा कभी डिवाइड नहीं होगा। तो अगर इसमें एक्स्ट्रा बिट है तो लीजिए उसको, तीनों बिट ले लीजिए। तो अब ग्यारह को एक बार में ग्यारह होगा, क्योंकि छोटा सा ही बड़ा को डिवाइड करते हैं, ठीक है, मतलब बड़ा सा छोटा निकालना एक तरह से। तो अगर ये दो बिट था तो यहाँ भी दो बिट लेंगे हम लोग, तो ये दो बिट उस दो बिट से बड़ा हो जा रहा है, ठीक है, मतलब इलेवन टेन से बड़ा हो जा रहा है, तो यहाँ तीन बिट लीजिए, तो एक सौ एक हो गया, तो ग्यारह इंटू एक ग्यारह, तो वन माइनस वन ज़ीरो, ज़ीरो से वन सब्ट्रैक्ट होगा नहीं होगा, तो यहाँ पे एक बोरो दे दीजिए, उल्टा कर दीजिए, वन माइनस ज़ीरो वन, और ये वन माइनस वन ज़ीरो। अब देखिए फिर कितना हो गया टेन, तो इलेवन से टेन सब्ट्रैक्ट डिवाइड होगा नहीं होगा, तो यही रुक जाइए। ये वन किसका बाइनरी है, वन का, और ये टेन किसका बाइनरी है, टू का, आया वन टू वन टू। जो डिवाइड नहीं होता है वो क्वोशेंट हो जाता है। अगर मान लीजिए पॉइंट वाला बात होता तो यहाँ पे पॉइंट कर देते एक हम लोग, पॉइंट लगा के फिर यहाँ जीरो कर देते, हंड्रेड हो जाता है, फिर ग्यारह से एक बार में ग्यारह हो जाता है, फिर इसमें सब्ट्रैक्ट करते हैं, फिर जीरो बैठाते हैं, चलते रहते हैं। तो पॉइंट है तो पॉइंट बैठा के चलते रहिए। जो लास्ट में डिवाइड नहीं हो सकता आप तो रुक जाइए वहां पे। इसको आप लोगों को प्रैक्टिस करना है। इसका डिवीजन, एडिशन, मल्टीप्लिकेशन, सब्ट्रैक्शन का बहुत सारा वीडियो मिलेगा यूट्यूब पे आपको, उन लोग का भी वीडियो देखिए कीजिए, जो हम बताए हैं वही लोग भी बताएगा, बट हम प्रैक्टिस करने के लिए बोल रहे हैं कि वहां से भी देखेंगे तो दो तीन तरीके से जब देख लेंगे आप तो अच्छा खासा आपको नॉलेज हो जाएगा, प्रैक्टिस भी हो जाएगा। बाकी मल्टीप्लिकेशन वगैरह सब तो ऐसे ही है। और आपको टूस कॉम्प्लीमेंट का भी कॉन्सेप्ट बता दिए कि कोई भी नंबर का अगर टूस कॉम्प्लीमेंट आप निकालते हो तो नंबर का साइन चेंज हो जाता है, मतलब अगर वो प्लस रहता है तो माइनस हो जाता है, माइनस रहता है तो प्लस हो जाता है। बताइए क्लियर है ये चीज़ आप लोगों का आज जो कराए हैं? हम्म
जी सर।
हाँ सर आज का टॉपिक थोड़ा इजी था कल के हिसाब से।
ठीक है, देखिए इजी सभी है, एक बार प्रैक्टिस कीजिए सब हो जाएगा, सब इजी है। जब तक नहीं पता है तभी तक नहीं पता है तो नहीं पता है, और जब आप घुसते हो किसी चीज़ को सीखने के लिए आप कुछ भी सीख सकते हो। आपसे बड़ा थोड़ी है computer, भले ही लोगों को लगता होगा कि computer computer है, कुछ भी हो, इसका बाप हम ही लोग हैं, हम ही लोगों ने बनाया है। कितना भी हो जाएगा उसका मेमोरी का एक लिमिट होता है, वन टीबी, दो टीबी, दस टीबी, पचास टीबी, और आपका दिमाग का अनलिमिटेड। सोचिए नेचुरल है हम लोग, हम लोग जितना ये नहीं हो सकता, भले ही हम लोगों से ज़्यादा फास्ट कैलकुलेशन कर सकता है, क्योंकि उसका जो कैलकुलेशन करने का जो सिस्टम है वो एल्गोरिदम जो फॉलो करता है ये लोग, वो अलग चीज़ है। हम लोग का प्रेजेंस ऑफ माइंड है, इमोशनली हम लोग कभी-कभी कनेक्टेड रहते हैं इमोशंस के साथ, कभी-कभी एक्साइटेड रहते हैं हम लोग, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिस पे आपका डिसीजन डिपेंड करता है। हो सकता है कि कभी आपको लाइक एक एग्जांपल में कि आप ही के सर पे कोई गन पॉइंट पे आपको बोल रहा है कि आप ये करके दिखाओ, तो आप देखिएगा आप नर्वस हो जाओगे, हड़बड़ी में डर जाओगे। तो आप खुशी में अलग तरीके से काम करते हो एक ही काम, और टेंशन में दूसरे तरीके से काम करते हो आप, आप ही का एफिशिएंसी चेंज हो जाता है। कभी कभी देखिएगा एक प्रॉब्लम को सॉल्व करने में आपको एक मिनट लगा और दो महीने छह महीने के बाद सेम प्रॉब्लम को सॉल्व करने में आपको आधा मिनट लगा, फिर दो चार महीने छह महीने के बाद सेम प्रॉब्लम को सॉल्व करने में आपको दो घंटा लग गया। हम लोग का कुछ फिक्स्ड नहीं है और computer का खुद का कोई दिमाग नहीं है, वो सारा एल्गोरिदम है इसके पीछे में, कैसे वो काम करता है। तो हम लोगों से ज्यादा पावरफुल नहीं है ये, भले ही हम लोग को लगता होगा। ठीक है, हर चीज में हम लोग इससे आगे हैं। वो कभी जब हम लोग एआई वगैरह पढ़ेंगे तो आपको समझाएंगे उस टाइम में, मशीन लर्निंग एआई में, कि computer का औकात क्या है, ये हम लोग समझेंगे। ठीक है, बस वही है कि हम लोग computer को थोड़ा ज्यादा वैल्यू किस लिए दे देते हैं, देखते हैं कि हमसे फास्ट कैलकुलेशन कर ले रहा है, इतना ज्यादा डेटा स्टोर हो पा रहा है। अरे भाई हम लोग के पास सब कुछ अनलिमिटेड ही है। तो ठीक है, वीडियो हम आज भी यूट्यूब में डाल के आप लोगों को देते हैं, तो वहीं से आप लोग देख लीजिएगा। ठीक है,
हाँ सर, क्योंकि ऐसे वाला तो फिर डिलीट हो जाता है ना, यूट्यूब वाला हमेशा रहेगा।
नहीं तो हमेशा नहीं डाल पाएंगे ना, फिर हम लोग के पास कोई कोर्स ही नहीं करेगा। ठीक है, बोलेगा यूट्यूब से ही देख लो।